आप सभी का FD classes में स्वागत है। आज हम 7 दिसंबर को जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उन सारे क्वेश्चन को देखेंगे। तो चलिए आज का पहला प्रश्न देखते हैं। राज्य स्तरीय रामायण मंडली प्रतियोगिता का आयोजन किस स्थान पर किया जाएगा? तो इनका सही आंसर होगा राजिम में राज्य स्तरीय रामायण मंडली प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा। ध्यान देंगे, राज्य स्तरीय रामायण मंडली प्रतियोगिता का आयोजन राजिम में किया जाएगा। ग्राम पंचायत स्तर पर 25 नवंबर से 15 दिसंबर को किया जाएगा। जनपद पंचायत स्तर पर 5 जनवरी से 25 जनवरी के बीच किया जाएगा। जिला पंचायत स्तर पर 25 जनवरी से 3 फरवरी को किया जाएगा। अब अगला प्रश्न देखिए, हाल ही में स्मार्ट वॉच कंपनी नोइज के ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? इनका सही आंसर होगा विराट कोहली को ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है स्मार्ट वॉच कंपनी नोइज के। ध्यान देंगे, भारत के कंज्यूमर टेक ब्रांड नोइज ने 4 दिसंबर 2022 को विराट कोहली को अपना नया ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। गौरव खत्री नोइज के संस्थापक अध्यक्ष हैं। नोइज और विराट कोहली दोनों क्रमशः स्मार्ट कनेक्टेड लाइफस्टाइल उद्योग और क्रिकेट दुनिया की अग्रणी हैं। इंटरनेशनल डेटा कॉरपोरेशन के अनुसार 2021 में भारत आधारित विक्रेताओं ने टीडब्ल्यूएस श्रेणी में पैंसठ प्रतिशत से अधिक शिपमेंट प्राप्त किए हैं। चलिए अगला प्रश्न देखिए, भिलाई स्थित श्री शंकराचार्य प्रोफेसर विश्वविद्यालय का कुलपति किसे नियुक्त किया गया है? इनका सही आंसर होगा डॉक्टर सदानंद शाही को भिलाई स्थित शंकराचार्य प्रोफेसर विश्वविद्यालय का कुलपति नियुक्त किया गया है। ध्यान देंगे, राज्यपाल अनुसुईया उइके ने सोमवार को उनकी नियुक्ति के आदेश जारी किए हैं। वर्ष 2017 में डॉक्टर शाही को प्रदेश के राजकीय गुरु घासीदास विश्वविद्यालय का कुलपति नियुक्त किए जाने के बाद विवाद खड़ा हो गया था। इसके बाद राजभवन में उनकी नियुक्ति को रद्द कर दिया गया था। डॉक्टर शाही अब प्रदेश के निजी विश्वविद्यालय के कुलपति बनाए गए हैं। अगला प्रश्न देखिए, आईसीएओ की अंतर्राष्ट्रीय विमान सुरक्षा रैंकिंग 2022 में भारत कितने स्थान पर रहा है? इनका सही आंसर होगा भारत अड़तालीसवें स्थान पर रहा है। यह वेरी आईएमपी क्वेश्चन है, आप इसे जरूर ध्यान दीजिए। चलिए ध्यान देंगे, 5 दिसंबर 2022 को अंतर्राष्ट्रीय नागरिक विमान संगठन द्वारा जारी वैश्विक विमान सुरक्षा रैंकिंग में भारत अड़तालीसवें स्थान पर रहा है। प्रमुख सुरक्षा तत्वों के प्रभावी क्रियान्वयन के संदर्भ में भारत का स्कोर चीन, इजराइल और तुर्की से आगे बढ़कर पचासी दशमलव चार नौ प्रतिशत हो गया है। चार साल पहले भारत एक सौ दोवें स्थान पर रहा है। चलिए अब अगला प्रश्न देखिए, छत्तीसगढ़ सरकार ने किस क्षेत्र के लिए केंद्र सरकार की वापकोस एजेंसी से अनुबंध किया है? इसका सही आंसर होगा जल विद्युत संयंत्र के लिए केंद्र सरकार की वापकोस एजेंसी से छत्तीसगढ़ सरकार ने अनुबंध किया है। ध्यान देंगे, छत्तीसगढ़ में सतहत्तर सौ मेगावाट के पाँच pump storage hydro electronic project की विस्तृत परियोजना रिपोर्ट बनाने का कार्य केंद्र सरकार की agency water and power consultancy service करेगी। पंप स्टोरेज के लिए चिन्हांकित जगह है, इसे भी ध्यान देंगे क्योंकि कोर्ट में इससे क्वेश्चन बन सकते हैं। हसदेव बांगो पंप प्रोजेक्ट कोरबा में स्थित है। रौनी पंप स्टोरेज प्रोजेक्ट जशपुर में स्थित है। दगारी पंप स्टोरेज प्रोजेक्ट जशपुर में स्थित है। सिकासेर पंप स्टोरेज प्रोजेक्ट गरियाबंद में स्थित है। कोटपल्ली पंप स्टोरेज प्रोजेक्ट बलरामपुर में स्थित है। चलिए इन सारी बातों को याद रखिए। चलिए आगे देखते हैं। छत्तीसगढ़ राज्य में धान कटाई के बाद ग्रामीण अंचलों में इन दिनों कौन से त्यौहार मनाई जा रही है? यह वेरी आईएमपी क्वेश्चन है क्योंकि इसे व्यापम, पीएससी और राज्य स्तरीय परीक्षाओं में इससे क्वेश्चन बने हैं। आप इसे जरूर ध्यान रखिए, यह वेरी आईएमपी क्वेश्चन है। चलिए इनका सही आंसर है दियारी त्यौहार अभी ग्रामीण अंचलों में मनाई जा रही है। ध्यान देंगे, सप्ताह भर में अलग अलग दिन अलग अलग गांवों में त्यौहार मनाया जा रहा है। बस्तर में अधिकतर गांवों में मंगलवार, बुधवार, शुक्रवार को ही त्यौहार मनाने की परंपरा है। इसे ध्यान देंगे क्योंकि कोर्ट में क्वेश्चन बन सकते हैं। हालांकि अब दोहराई नहीं मिलने के कारण दियारी त्यौहार की भव्यता कम होती जा रही है, फिर भी कुछ गांवों में अब भी पूरी परंपरा के साथ मनाया जा रहा है। उल्लेखनीय है कि बस्तर में हरियाली, नवाखाई, दियारी त्यौहार प्रमुख त्यौहार है। दिवाली त्यौहार के दिन रात्रि में उड़ीसा नाट होता है, इसे भी ध्यान देंगे। दिवाली त्यौहार के दिन रात्रि में उड़ीसा नाट होता है। गोवर्धन पर प्रत्येक गांव में मुर्गा बाजार भी भरता है, इसे भी याद रखिए। कई गांवों में तो मुर्गा बाजार तीन से चार दिन तक लगातार चलता रहता है। चलिए अब अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग के प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? इनका सही आंसर होगा आर एल करंदीकर को राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग के अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं। ध्यान देंगे, भारत सरकार ने सी एम आई में प्रोफेसर राजीव लक्ष्मण करंदीकर को दिसंबर 2022 में तीन साल की अवधि के लिए भारत की राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग के अंशकालीन अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। भारत की सांख्यिकी एजेंसी के सामने आने वाली समस्याओं को कम करने के लिए श्री रंगराजन आयोग की सिफारिश अनुशंसा के तहत 2005 में एनएससी को गठन किया गया है। पहले कार्यकारी सुरेंद्र तेंदुलकर अध्यक्ष थे। इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि इनकी सिफारिश श्री रंगराजन आयोग की सिफारिश पर किया गया है। यह भी क्वेश्चन एग्जाम में बन चुका है, इसे भी ध्यान देंगे। चलिए अब अगला प्रश्न देखिए। प्रदेश के दो बड़े हीरा खदान बहराडीह और पालीखंड से कितने मिलियन वर्ल्ड क्लास के हीरे का उत्खनन किया जाएगा? इनका सही आंसर होगा एक दशमलव तीन मिलियन वर्ल्ड क्लास के हीरे का उत्खनन किया जाएगा। ध्यान देंगे, बत्तीस साल पहले खोजी गई गरियाबंद के छियालीस सौ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैली हीरा खदानों के व्यावसायिक उत्खनन को लेकर छत्तीसगढ़ सरकार ने प्रक्रिया तेज करने के लिए हाई कोर्ट में अर्जी लगा दी गई है। शासन की कोशिश है कि तीन चार माह में ग्लोबल टेंडर जारी कर इन खदानों में मौजूद एक दशमलव तीन मिलियन वर्ल्ड क्लास के हीरे का उत्खनन कर दिया जाए। चलिए अब अगला प्रश्न देखिए। हाल ही में छत्तीसगढ़ में अमेरिकी परभक्षी कहाँ देखने को मिला है? तो इनका सही आंसर होगा गुरु घासीदास नेशनल पार्क में हाल ही में छत्तीसगढ़ में अमेरिकी परभक्षी देखने को मिला है। ध्यान देंगे, जैव विविधता से संपन्न राज्य होने के कारण राज्य के गुरु घासीदास नेशनल पार्क में एक ही ऐसा मांसाहारी पौधा मिला है। इसे वीनस फ्लाई ट्रैप पौधा के नाम से भी जाना जाता है। इसे ध्यान देंगे। इस प्रजाति का पौधा अमेरिका के जंगलों में देखा जाता है। गुरु घासीदास नेशनल पार्क की स्थापना उन्नीस सौ इक्यासी में हुआ था। इनका पुराना नाम संजय गांधी रखा गया था, जिसे 2001 में बदलकर गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान किया गया है। ध्यान देंगे, राष्ट्रीय उद्यान उन्नीस सौ इक्यासी में, प्रोजेक्ट टाइगर उन्नीस सौ तिरासी में, टाइगर रिजर्व 2009 में बनाया गया है। यह कोरिया और सूरजपुर जिले में स्थित है। इनका क्षेत्रफल चौदह सौ इकतालीस वर्ग किलोमीटर में स्थित है। ध्यान देंगे, पाँच अक्टूबर 2021 को गुरु घासीदास नेशनल पार्क को छत्तीसगढ़ में चौथा और भारत में तिरपनवा टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था। चलिए अब अगला प्रश्न देखिए। छत्तीसगढ़ राज्य में पिछले चार सालों में धान के रकबा में कितने हेक्टेयर की वृद्धि हुई है? तो इनका सही आंसर होगा पाँच लाख तिरपन हज़ार दो सौ सत्तर हेक्टेयर की धान के रकबा में वृद्धि हुई है। यह वेरी I am P question है। चलिए ध्यान देंगे, धान के कटोरा के नाम से अपनी पहचान रखने वाले छत्तीसगढ़ राज्य में पिछले चार सालों में दो हज़ार अठारह से दो हज़ार इक्कीस तक में धान के रकबा में पाँच लाख तिरपन हज़ार दो सौ सत्तर हेक्टेयर की वृद्धि हुई है। वही पंजीयन के अनुसार इन वर्षों में समर्थन मूल्य पर धान विक्रय करने वाले किसानों की संख्या में आठ लाख पंचानवे हज़ार दो सौ की वृद्धि हुई है। इसे भी ध्यान देंगे। राज्य सरकार का कहना है कि जब से किसान न्याय योजना के तहत धान उत्पादक किसानों को प्रति एकड़ नौ हज़ार की प्रोत्साहन राशि देना शुरू किया है, तब से धान का रकबा तेज़ी से बढ़ा है। अब अगला प्रश्न है, पिछले वीडियो में हमने आपसे प्रश्न पूछा था कि भारत मलेशिया संयुक्त सैन्य अभ्यास हरिमो शक्ति 2022 कहाँ शुरू हुआ है? इनका सही आंसर है मलेशिया में भारत मलेशिया संयुक्त सैन्य अभ्यास हरिमो शक्ति 2022 का शुरू हुआ है। अब आपके लिए आज का प्रश्न है, छत्तीसगढ़ के किस जिले को निःशक्त जन के कल्याण हेतु उत्कृष्ट कार्य के लिए सर्वोत्तम जिला श्रेणी में राज्य स्तरीय पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है? आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय छत्तीसगढ़।
यदि हमारे वीडियो आपके लिए यूज़फुल है तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट और शेयर ज़रूर करें, क्योंकि आपका एक लाइक और कमेंट हमें वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट करता है।